Hello friends, Kartisha creativity में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही प्यारा सा एक छोटा सा हैंडबैग बनाएंगे जिसको बनाना बहुत ही आसान है और इस बैग को मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताया है। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए, इस बैग को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पीस तैयार कर लिया है। सबसे ऊपर मैंने इसके मेन कॉटन का फैब्रिक लगाया है, बीच में इसके कैनवास अटैच किया है और सबसे नीचे लाइनिंग के लिए मैंने यहाँ पे एक पुराने दुपट्टे का यूज़ किया है और इसको चारों तरफ से सिलाई लगा के मैंने इस पीस को तैयार कर लिया है। और इसकी लंबाई मैंने यहाँ पे रखी है बाईस इंच और इस पीस की चौड़ाई मैंने यहाँ पे रखी है इसकी उन्नीस इंच। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे, हेल्पफुल लगे तो आप इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है। अब यहाँ पे देखिए, इस पीस में हमने यहाँ पे शेप देनी है।
शेप देने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे कपड़े को चार बार फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इसको यहाँ पे चार बार फोल्ड कर दिया है और ये इसकी ओपन साइड है और जहाँ पे ओपन साइड है यहाँ पे हम मार्क करेंगे टू इंच का। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, नीचे से हम यहाँ पे दो इंच का निशान लगा देंगे चौक से और इसके बाद हमने यहाँ पे ऊपर की तरफ से हम चार इंच का निशान लगाएंगे। और जहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे मार्क कर रहे हैं, यहाँ पे हम एक पूरी सीधी लाइन खींच देंगे। तो यहाँ पे देखिए, नीचे से मैंने यहाँ पे दो इंच का निशान लगाया है। अब यहाँ पे देखिए, इंच टेप से हम चार इंच का जो निशान है ऊपर की तरफ लगाते हुए जाएंगे और जहाँ पे हमने मार्क किया है यहाँ पे हम एक पूरी सीधी लाइन खींच देंगे। तो यहाँ पे देखिए, लाइन मैंने इसके ऊपर खींच दी है। अब यहाँ पे देखिए, जहाँ पे मैंने टू इंच का निशान लगाया है, लाइन खींची है, यहाँ से हम थोड़ा सा इसमें कर्व शेप दे देंगे, थोड़ी सी हल्की सी इसमें गुलाई दे देंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इसमें थोड़ी सी हल्की सी गोलाई दे दी है। अब हमें किस तरीके से इसकी कटिंग करनी है वो देख लीजिए। जहाँ पे मैं चौक से निशान लगा रही हूँ यहाँ पे हमने इस पीस को कट करना है। तो यहाँ पे देखिए, मैं आपको कटिंग करके दिखा रही हूँ कि हमने किस तरीके से इस शेप की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने कट कर दिया है और यहाँ पे जो पीस है ये हमने निकाल दिया है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको ओपन करके दिखा रही हूँ कि इस बैग की शेप किस तरीके से आई है। तो ये है इसकी शेप और इसी पीस से हम एक सिंगल पीस से यहाँ पे हम बैग बना के तैयार करने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए, मैंने एक हैंडल बना के तैयार कर लिए हैं दो, और इसकी चौड़ाई यहाँ पे एक इंच है और लंबाई इस हैंडल की साढ़े अट्ठारह इंच है। अब यहाँ पे देखिए, हमने हैंडल को किस तरीके से इस पीस में अटैच करना है वो देख लीजिए। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे मिड पॉइंट को मार्क करना है मेन पीस में। तो यहाँ पे देखिए, मिड पॉइंट मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए, जहाँ पे हमने बीच में मार्क किया है यहाँ से हम इंच टेप से दो दो इंच का निशान लगा देंगे दोनों तरफ से। तो दो इंच का मैंने यहाँ पे निशान लगा दिया है। अब जहाँ पे हमने दो इंच का निशान लगाया है यहाँ पे हम नीचे की तरफ से आएंगे और ढाई इंच का हम यहाँ पे नीचे की तरफ से दोनों तरफ से हम निशान लगा देंगे।
तो यहाँ पे देखिए इस पीस पे मैंने ढाई इंच का दोनों तरफ से निशान लगा दिया है और जहाँ पे हमने ढाई इंच का निशान लगाया है यहाँ पे अब हम हैंडल को रखेंगे और यहाँ पे देखिए हैंडल हमने किस तरीके से अटैच करना है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो दोनों तरफ से हमने जहाँ पे ढाई इंच का निशान लगाया है इसके ऊपर हम हैंडल को रखेंगे और हैंडल के ऊपर चारों तरफ से और बीच से हम इसमें सिलाई लगा देंगे। तो दोनों तरफ से हम इसमें चारों तरफ से और बीच से सिलाई लगा देंगे और दोनों साइड से हम हैंडल को अटैच कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने दोनों साइड से हैंडल को अटैच कर दिया है। सेम जिस तरीके से हमने एक साइड से हैंडल को स्टिच किया है वहीं पे मैंने दूसरी साइड से भी सेम तरीके से हैंडल को स्टिच कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए इसके ऊपर हम ज़िप को अटैच करेंगे। तो यहाँ पे ज़िप मैंने ली है बारह इंच की। अब सबसे पहले हम ज़िप को यहाँ पे अलग कर लेंगे और एक साइड से ज़िप को हमने किस तरीके से स्टिच करना है वो देख लीजिए। एक साइड से हम ज़िप को यहाँ पे उल्टा करके ऊपर रखेंगे इस पीस के, सिलाई करेंगे और अंदर फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम ज़िप के ऊपर टॉप स्टिच लगा देंगे। दूसरी साइड से भी हम ज़िप को दूसरी तरफ से उल्टा करके रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने उल्टा करके यहाँ पे बैग के ऊपर रखना है, सिलाई लगानी है। इसके बाद हमने ज़िप को अंदर फोल्ड करते हुए टॉप स्टिच लगा देनी है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने ज़िप को इसमें अटैच कर दिया है और मैंने इसके अंदर रनर को भी इंसर्ट कर दिया है। अब यहाँ से हम बैग को उल्टा कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस पीस को उल्टा कर दिया है। अब देखिए इसको हमने किस तरीके से स्टिच करना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए ज़िप के बीच में हमने हम यहाँ पे सेंटर मार्क करना है और यहाँ पे इस पीस को हम इस तरीके से पकड़ेंगे और इसके चारों साइड से हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। किनारे किनारे से अच्छे से सेट कर लीजिएगा आप यहाँ पे।
और सेम जिस तरीके से हम एक साइड से सिलाई लगाएंगे दूसरी साइड से भी हम यहाँ पे देखिए कपड़े को यहाँ पे इस तरीके से पकड़ेंगे। चारों तरफ से आप कपड़े को यहाँ पे सेट करते हुए इसके ऊपर हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दोनों साइड से मैंने यहाँ पे किनारे से सिलाई लगा दी है। अब यहाँ से हम बैग को सीधा कर लेंगे। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस बैग को बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी ये बन के तैयार हो जाता है।
और इस बैग को यहाँ पे हमने एक सिर्फ एक सिंगल पीस ऑफ फैब्रिक से बनाया है, सिर्फ एक सिंगल कट से हमने इस बैग को बना के तैयार किया है। बहुत ही जल्दी झटपट बन के तैयार हो जाता है। और इस तरीके से फ्रेंड्स अगर आप बैग बनाते हैं तो आप बहुत ही ढेर सारे बैग बहुत ही जल्दी बना लेंगे और इनको आप बहुत ही अच्छे दामों में मार्केट में सेल भी कर सकते हैं। सो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आज का जो ये बैग का आइडिया है आपको पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स आज का जो आइडिया है आपको थोड़ा सा भी पसंद आया है, अच्छा लगा है, तो आप इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं, पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इसको अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। तो चलिए फिर फ्रेंड्स अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई आइडिया के साथ, एक ब्यूटीफुल आइडिया के साथ। तो तब तक अपने ध्यान रखिए, खुश रहिए और आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।